नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्कूल कॉलेज खोलने को लेकर कैबिनेट का फैसला। पहले जहां 31 अक्टूबर तक बंद रखने की घोषणा हुई थी स्कूल कॉलेज को, अब उसे आगे बढ़ाकर 30 नवंबर तक कर दिया गया है। यानी कि 1 दिसंबर के बाद ही अब स्कूल कॉलेज खुलने वाले हैं। पूरी बात पर हम डिस्कस करने वाले हैं, साथ के अंदर मैं आपको एक और भी न्यूज़ देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा ताकि आपको पता चल सके आखिर स्कूल कॉलेज कब खुलेंगे। साथियों, कोरोना पर जन आंदोलन भी अब 30 नवंबर तक चलेगा, उसके बाद ही स्कूल खुलने वाले हैं। आप पूछोगे जन आंदोलन क्या है? इसके अंदर सभी माता पिता, सभी गांव शहर के अंदर एक आंदोलन चलाया जाएगा कि बच्चों को स्कूल किस प्रकार भेजना है, उन्हें गाइडेंस दी जाएगी। मंगलवार शाम को बुलाई गई कैबिनेट की बैठक में ये फैसला हुआ। इससे पहले 31 अक्टूबर तक स्कूल बंद रखने का ऐलान किया गया था। मंत्रिपरिषद की बैठक में प्रदेश में कोरोना संक्रमण तथा उससे निपटने के लिए सरकार द्वारा किए जा रहे प्रबंधन पर चर्चा की गई और मंत्रिपरिषद ने इस बात पर संतोष व्यक्त किया कि राज्य और देश भर के अंदर कोरोना प्रबंधन बेहतरीन है। आपको दूसरी एक और खबर के माध्यम से और क्लियर कर देता हूं। आप यहां देख सकते हैं कैबिनेट में सुझाव आया स्कूल 30 नवंबर तक बंद हो। अंतिम फैसला लेने के लिए सरकार ने कमेटी गठित की गई है। अब उस कमेटी ने फैसला दे दिया है तो स्कूल अब 1 दिसंबर तक बंद है। 1 दिसंबर के बाद सभी स्कूल खोल दिए जाएंगे। हालांकि सबसे पहले नौवीं से लेकर बारहवीं तक स्कूल खुलेंगे, तब तक सभी स्कूल बंद ही रहेंगे। इसमें कहा गया है कि कैबिनेट का फैसला ले लिया गया है। कैबिनेट ने अगर फैसला ले लिया गया है, इसका अर्थ यह है कि सरकार ने फैसला ले लिया है। सरकार का जो फैसला है वो 26 तारीख को प्रेस नोट के माध्यम से जारी भी हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं अभिभावकों, शिक्षाविदों, कैबिनेट के सदस्यों वाली एक कमेटी गठित की गई है जो इस बात पर अंतिम फैसला लेगी। डोटासरा ने बताया कि ज़्यादा लंबे समय तक स्कूल बंद रखना जीरो सेशन की आशंका बढ़ जाएगी। सरकार ने यह भी आशंका जताई है कि जीरो सेशन होने की आशंका है। इसका अर्थ है ना कोई एग्जाम होगी, ना रिजल्ट आएगा, ना ही वो ईयर छात्रों के भविष्य के अंदर काउंट होगा, यानी सब कुछ जीरो हो जाएगा। नौवीं तक के बच्चों को तो बिना परीक्षा प्रमोट किया जा सकता है। बहुत बड़ी खबर है, बिना परीक्षा क्लास एक से लेकर नौवीं तक छात्र प्रमोट हो सकते हैं। इसके लिए ज़्यादा स्थिति चिंताजनक होने वाली है। आपके लिए खुशखबरी ये है, क्लास वन से लेकर नाइन तक को प्रमोट किया जा सकता है और दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के लिए एग्जाम ली जाएगी और उनके लिए स्कूल खोल दिए जाएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आगे कोई जानकारी होगी ज़रूर दी जाएगी। धन्यवाद।